तो दोस्तों, अमेरिका के बाद दुनिया के दूसरा सबसे बड़ा मिलिट्री ताकत है रशिया। पर अगर दोनों देशों के नेवल पावर को कंपेयर किया जाए तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि एक तरफ जहां पे अमेरिका के पास 11 ऑपरेशनल सुपर कैरियर है और कई सारे एम्फीबियस असॉल्ट शिप है जिसे छोटे aircraft carrier के हिसाब से इस्तेमाल किया सकता है, तो वहीं पे दूसरी तरफ रशिया के पास सिर्फ एक ही ऑपरेशनल aircraft carrier है और वो भी न्यूक्लियर पावर नहीं बल्कि कन्वेंशनल aircraft carrier है। मतलब दोस्तों, नेवल पावर के कंपेरिजन में रशिया के ताकत अमेरिका के सामने काफी कम है। पर इस कमी को दूर करने के लिए और aircraft carrier के जो कमी है उसे दूर करने के लिए रशिया की तरफ से अब एक बहुत बड़े प्लान के तहत आगे बढ़ा जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक Russia all new aircraft carrier को लेके अपना एक नया प्लान बना रहा है। रशिया के एक्सपर्ट की तरफ से बताया गया कि रशिया को अब अपने खुद के बड़े आकार के और नया जनरेशन के aircraft carrier को निर्माण करना चाहिए। जबकि दूसरी तरफ रिपोर्ट ये भी है कि रशिया ऑलरेडी इस तरीके के काम को आगे बढ़ा रहा है और रशिया के कई सारे संस्थाओं के द्वारा ऐसे aircraft carrier के डिजाइन के ऊपर भी काम किया जा रहा है। और दोस्तों, रशिया के जो Russian Military-Industrial Corporation के डिप्यूटी चेयरमैन हैं, मतलब Andrei Yelchaninov के तरफ से हाल ही में ही Interfax न्यूज को एक इंटरव्यू देते हुए बताया गया कि रशिया के मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के साथ इंडस्ट्रियल एंटरप्राइजेस के बीच में एक बहुत बड़ा एनालिसिस चल रहा है ताकि एक aircraft carrier के डिजाइन और पॉसिबल टेक्निकल इंप्लीमेंटेशन के ऊपर स्टडी किया जा सके। इवन रशिया के द्वारा इस नए काम को लेके ये भी एसेस किया जा रहा है कि इस तरीके के जहाज को कंस्ट्रक्ट करने के लिए किस तरीके के फाइनेंशियल और टेक्निकल रिस्क से रशिया को गुजरना पड़ सकता है। जबकि दोस्तों, आपके जानकारी के लिए यह भी बता दूं कि फिलहाल रशिया के पास एकमात्र ऑपरेशनल aircraft carrier Kuznetsov है, जो कि साल 2019 में एक आग के हादसे के कारण काफी ज्यादा क्षतिग्रस्त हो गया था, जिसे फिर से सर्विस में वापस लाने के लिए कम से कम साल 2023 तक इंतजार करना पड़ेगा। मतलब अगर थ्योरेटिकली देखा जाए तो फिलहाल रशिया के Navy के पास कोई भी ऑपरेशनल aircraft carrier नहीं है। जबकि दूसरी तरफ जब रशिया के यूनाइटेड शिप बिल्डिंग कॉर्पोरेशन के हेड को नए aircraft carrier बनाने के ऊपर सवाल पूछा गया तो उनका कहना था कि कम से कम ऐसे aircraft carrier को निर्माण करने के लिए 10 साल का समय लगेगा, जिनमें रशिया को कई तरीके के चैलेंजों का सामना करना पड़ेगा, जैसे कि नया जनरेशन के हथियारों को बनाने के साथ साथ न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी में इंप्रूवमेंट, सॉफ्टवेयर आईटी डिजाइन और इकोनॉमिकल चैलेंज। जबकि साल 2019 में इसी Interfax न्यूज को एक इंटरव्यू देते हुए रशिया के deputy prime minister Yuri Borisov की तरफ से बताया गया था कि एक नया aircraft carrier को बनाना असल में कंट्रोवर्शियल है। जबकि उनके तरफ से बताया गया था कि अमेरिका के लिए aircraft carrier आवश्यक है क्योंकि अमेरिका एक अलग कॉन्टिनेंट में बसता है और ऐसे में अमेरिका को अपने प्रेजेंस को बरकरार रखने के लिए aircraft carrier जैसे हथियारों का आवश्यकता है। इवन अमेरिका को अपने प्रोटेक्शन के लिए भी ऐसे ही हथियारों का आवश्यकता है। मतलब दोस्तों, एक तरीके से यूरी बोरिसोव की तरफ से ये इनडायरेक्टली खुलासा किया गया कि अगर रशिया एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर काम करता भी है तब भी रशिया के द्वारा अमेरिका के जैसे इतने बड़े संख्या के एयरक्राफ्ट कैरियरों का आवश्यकता नहीं है, या फिर सिंपली आप कह सकते हैं तो रशिया फिलहाल इतने संख्या में एयरक्राफ्ट कैरियरों को बनाने को लेकर तैयार भी नहीं है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।